सभी किसान भाइयों को नमस्कार। Kisan mitra यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आपने हमारी रिसेंट वीडियो देखी होगी जिसमें हमने अपना Dragon fruit फार्म जो लगाया था उसकी दो महीने की ग्रोथ आपको दिखाई थी, और साथ ही साथ हमारे ओल्डर फार्म की अभी फ़िलहाल क्या सिचुएशन है ग्रोथ वाइज वो भी आपको दिखाया था। इसके बाद हमारे पास काफ़ी मैसेज आए, व्हाट्सएप पे भी हमारे पास कॉल्स भी आई, क्योंकि किसान भाइयों को इस तरह की समस्याएं आ रही थी कि कुछ किसान भाइयों का सवाल यही था कि हमने भी फरवरी में ही प्लांटेशन किया लेकिन पौधों की इतनी ग्रोथ नहीं आ पा रही, और हमारे Dragon fruit प्लांट्स लगाए हुए करीबन दो साल हो चुके हैं, बाईस महीने हो चुके हैं, चौबीस महीने हो चुके हैं, लेकिन हमारे पौधों की ग्रोथ नहीं हो रही, तो इसका क्या सोल्यूशन है। तो कुछ किसान भाइयों ने हमारे पास में फ़ोटोज़ भी भेजी थी, वीडियोज़ भी शेयर किए। उनसे परमिशन लेने के बाद हमने ये वीडियोज़ और ये फ़ोटोज़ आप अपने चैनल पे दिखाना ज़रूरी समझा। आप हमारी कन्वर्सेशन देख सकते हैं। ये किसान भाई गुजरात से हैं, इन्होंने करीबन चौबीस महीने पहले ये प्लांटेशन किया था। आप पौधे भी देख सकते हैं इनकी। हमारे हिसाब से ये फार्म कम्प्लीटली फेल हो चुका है। आप इनकी एक वीडियो भी देखिएगा जिसमें आपको प्लांट्स की ग्रोथ आपको पूरी तरह से दिखाई देगी। ये इन्हीं के फार्म का वीडियो है जो हमने मंगाया था। यहाँ कहाँ कमी रहेगी, इन्होंने ड्रिप भी लगाया हुआ है, फर्टिलाइज़र मैनेजमेंट भी ये बराबर कर रहे थे जिस हिसाब से हमारी बात हुई थी। तो कहाँ चूक हुई इनसे? या लोग दिखाते हैं कि सक्सेसफुल स्टोरीज़ ही दिखाते हैं चैनल्स पे, लेकिन इस तरह के वीडियो नहीं दिखाते हैं कभी भी। देखिए ये एक सिक्के का एक पहलू है, जहाँ सक्सेस भी है तो वहीं फेलियर भी है, लेकिन फेलियर हुआ क्यों ये जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जो किसान भाई इसकी खेती कर रहे हैं नए, उनको इसकी इसकी कम से कम जागरूकता मिले कहाँ ये चूक गए थे, ताकि आप ना यहाँ गलतियाँ करें। वहीं पे एक किसान भाई और थे जिनका करीबन बाईस महीने का प्लांटेशन था, उनके भी हमारे पास मैसेज आए कि सजेस्ट कीजिए सर, हमारा बाईस महीने का पौधा हो चुका है लेकिन पौधों में बिल्कुल भी ग्रोथ ही नहीं आ रही है। इनकी भी सेम ही सिचुएशन थी। हमने सेम ही सवाल इनसे भी पूछे थे कि आपकी वैरायटी कौन सी है, कब आपने प्लांटेशन किया और कहाँ पे इन्होंने गलतियाँ की, इसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे ताकि ये गलतियाँ आप ना दोहराएं। ये इनके फार्म के ही पिक्चर्स हैं और हमने एक वीडियो भी मंगाया, ये आप पूरा क्लैरिटी से देख पाएंगे कि फ़िलहाल का सिचुएशन ये है। ये बाईस महीने का पौधा है, लगता है देखने से करीबन छः सात महीने के प्लांटेशन लगते हैं, लेकिन ये बाईस महीने से स्ट्रगल कर रहे हैं। इन्होंने भी ड्रिप लगवाया हुआ है, पानी के लिए कोई इशू ही नहीं है। यहाँ पे इनका क्या दिक्कत हुई, क्या रीज़न था ये फेल होने का, इसके बारे में हम इस वीडियो में ब्रीफ से जानेंगे और अब क्या सोल्यूशन है इस चीज़ का, क्योंकि प्लांटेशन हो चुकी है, दो साल तक इन्होंने मेहनत की, अब इस चीज़ का सोल्यूशन क्या निकाला जाए, तो आज की वीडियो में यही एक्सप्लेन करेंगे हम। तो चलिए वीडियो शुरू कर लेते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए Kisan mitra यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि हमारी आने वाली कोई भी वीडियो आप मिस ना करें।
इन फार्मों का फेल होने का रीज़न क्या था? सबसे पहले जब हमने इनसे सवाल पूछे कि सर आपकी वैरायटी कौन सी थी, तो इनका वैरायटी का इनको कोई ज्ञान ही नहीं था। इन्होंने बोला कि सर हमारा रेड वैरायटी था। तो हमने पूछा कि रेड वैरायटी में सर कौन सी वैरायटी होती है, इसमें वन फिफ्टी थ्री वैरायटी होती है, इनमें से कौन सी आपकी वैरायटी है? तो इनको बिल्कुल भी जानकारी नहीं थी। दूसरा, इनकी जब इन्होंने प्लांटेशन किए, ये प्लांट्स एमेच्योर थे, यानी मैच्योर प्लांट इन्होंने लगाए नहीं। दो गलतियां यहाँ इन्होंने बड़ी भारी की हैं, वैरायटी का पता नहीं है, दूसरा प्लांट्स मैच्योर नहीं थे, और तीसरा यहाँ इन्होंने लैक ऑफ नॉलेज के कारण में ये सब पूरा इनका फेल हुआ फार्म। यहीं पे आप देख रहे हैं ये हमारा छब्बीस महीने का प्लांटेशन है। जब हमने ये वीडियो बनाई थी उस टाइम पे छब्बीस मंथ का हमारा प्लांटेशन था। हमने फरवरी दो हज़ार उन्नीस में इसकी प्लांटेशन की थी। तो अभी का सिचुएशन आप देख रहे हैं, अगर ग्रोथ वाइज दोनों को कंपेयर करेंगे तो वो कहीं पे टिक टिक नहीं पाते। इस तरह की ग्रोथ आने के लिए मेरे हिसाब से उनको दोबारा से प्लांटेशन करना पड़ेगा, या अभी उनका क्या सोल्यूशन किया जाए। गलतियाँ तो हमको पता चल गई कि वैरायटी का पता नहीं था, दूसरा मैच्योर प्लांट इन्होंने लिए नहीं, फर्टिलाइज़र ये सब चीज़ मेंटेन करके चल रहे थे, लेकिन यहाँ सबसे पहले प्लांट का सिलेक्शन में ही इनकी भारी चूक हुई है। अभी क्या करना चाहिए इनको, अभी सॉल्यूशन हमने इनको बताया, दोनों को सेम ही सॉल्यूशन बताया। ये दो महीने का प्लान हमने इनको दिया था। सबसे पहले रिंग के ऊपर से जो इनके प्लांट थे, रिंग के ऊपर में जो प्लांट निकल चुके हैं उसको रिंग के कम से कम एक इंच नीचे से ट्रिम करना पड़ेगा। यानी एक एक तरह से समझिए कि प्लांट दो साल के हो चुके हैं, उनको एक तरह से दोबारा से उनकी रूट को कम्प्लीटली हमको डेवलप करना है, ताकि वो दोबारा से शूटिंग्स ऊपर से निकले, नए शूट्स निकले और नए लीफ दोबारा से कैनोपी बनाना चालू करें। यहाँ प्लांट्स की रूट को मेंटेन करने के लिए हमने तीन इनको फर्टिलाइज़र के बारे में बताया। सबसे पहले फर्टिलाइज़र जो था वो ह्यूमिक एसिड था। इनको दो महीने का प्लान हमने इस तरह दिया कि पहला पानी, यानी महीने में अगर वो पाँच बार या चार बार पानी लगाते हैं खेत में, फर्ट अपना वाटरिंग करते हैं, तो महीने में कम से कम दो बार ह्यूमिक एसिड उनको देना है, और दो बार उनको कम से कम जेब्रेलिक एसिड देना है, और कम से कम एक बार उनको वेस्ट डिकम्पोजर का यूज़ करना है। अभी ह्यूमिक एसिड का क्या काम रहता है? ह्यूमिक एसिड सर यहाँ प्लांट्स की रूट्स को डेवलप करता है। जेब्रेलिक एसिड क्या करता है? जेब्रेलिक एसिड प्लांट की रूट्स को डेवलप नहीं करेगा, वो पौधे को आगे बढ़ाएगा, यानी उसकी बीच के तना जो रहता है उसका विकास करता है, यानी उसकी लंबाई बढ़ाता है। और वेस्ट डिकम्पोजर इनकी ज़मीन में जो आवश्यक पोषक तत्वों की कमी थी वो वेस्ट डिकम्पोजर कंप्लीट करेगा, यानी वो एक तरह से समझिए कि मिट्टी का डाइजेशन सिस्टम ठीक करेगा। जब मिट्टी का डाइजेशन सिस्टम ठीक होगा तो आप जितना फर्टिलाइज़र देंगे वो मिट्टी आराम से ग्रैब करके वो पौधे की जड़ों तक देगी। तो इस तरह का हमने इनको मैनेजमेंट बताया कि प्लांट्स की ग्रोथ भी हो, मिट्टी का भी बराबर से इसमें उपजाऊपन बना रहे, वो अच्छे से ग्रैब करे फर्टिलाइज़र को, और जिस पौधे की रूट जितनी ज़्यादा डेवलप होंगी वो पौधा उतना ज़्यादा फास्ट ग्रो करेगा, उतना ही ज़्यादा वो न्यूट्रिशन लेके फ्रूट्स तक देगा, अपने लीव्स तक देगा और प्लांट की ग्रोथ बराबर से होती है। तो इस तरह का हमने इनको दो महीने का सोल्यूशन ये बताया। अगर इसके बाद भी इनके प्लांट्स की ग्रोथ नहीं होती तो सिर्फ एकमात्र इसका इलाज है कि इनको धीरे धीरे अपने हेल्दी जो प्लांट रहते हैं उनको छोड़ के बाकी जो कमज़ोर प्लांट हैं उनको रिप्लेस करना पड़ेगा। ह्यूमिक एसिड के लिए आप ऑनलाइन इसको प्रोडक्ट को ऑर्डर कर सकते हैं। इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, वहाँ से जा जाके भी आप ऑनलाइन अमेजोन से इसको परचेज़ कर सकते हैं। जिबरेलिक एसिड परचेज़ करने का ज़रूरत नहीं है, काफ़ी कॉस्टली रहता है ये पाउडर फॉर्म में। आप इसको घर पे बना सकते हैं, जैसे कि आप वीडियो में भी देख रहे हैं। इसको किस तरह से बनाया जाता है, गोबर के उपलों से बनाया जाता है, कम से कम तीन साल पुराने उपले होने चाहिए। और इसको किस तरह बनाया जाता है इसके लिए हमने एक वीडियो बनाई हुई है, आप हमारे चैनल पर जाके वो वीडियो भी देख सकते हैं। तीसरा, वेस्ट डिकम्पोजर कैसे बनाया जाता है उसके लिए भी हमने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई हुई है, आप हमारे चैनल पे जाके उसको देख सकते हैं। यहाँ अक्सर किसान भाई इस चीज़ में गलतियाँ कर देते हैं कि प्लांट की वैरायटी का उनको पता नहीं रहता। देखिए, आप प्लांटेशन कर रहे हैं, मैं एक आपको सीधा और एक सिंपल उदाहरण देता हूँ। आप आम, नींबू, अमरूद वगैरह की जो देसी वैरायटीज़ लगाते हैं, वहीं पे आप हाइब्रिड वैरायटी जो ग्राफ्टेड रहती है या बारह मौसमी जिसको फल फल आते हैं नींबू पे, आम पे, अमरूद पे, उस तरह की वैरायटी लगाते हैं। आपको ये पता है कि देसी वैरायटी लगाने से इतना प्रोडक्शन नहीं आएगा और हाइब्रिड वैरायटी लगाने से और अपनी ग्राफ्टेड वैरायटी लगाने से आपका प्रोडक्शन आता है। आपने इसकी प्लांटेशन कभी की नहीं, खेती की नहीं है, लेकिन आपको इतना पता है कि आपके आस पड़ोस से आपको जहाँ से जानकारी मिले, चैनल से, वीडियोस से, आपको ये पता है कि ग्राफ्टेड वैरायटी लगाने से इन फ्रूट्स के प्लांट पे ज़्यादा फ्रूट आएगा। तो इसके लिए आप वहाँ चूकते नहीं हैं, वहाँ आप कोशिश करते हैं कि आम, नींबू, अमरूद की अच्छी से अच्छी वैरायटी लगाई जाए। सेम सिनेरियो Dragon fruit के प्लांट्स में भी है। आप अगर अच्छी वैरायटी लगाएंगे, ग्राफ्टेड वैरायटी लगाते हैं, तो आपका प्रोडक्शन भी डेफिनेटली ज़्यादा ही होगा। तो इस चीज़ में बिल्कुल भी गलतियाँ ना कीजिए। आप पैसा खर्चा कर रहे हैं तो अच्छे से अच्छा प्लांट आप लीजिए। यहाँ थोड़ी सी लापरवाही इस तरह का आपका नुकसान कर सकती है जो ये किसान भाई अभी झेल रहे हैं। तो हम नहीं चाहते कि किसी भी किसान भाई का इतना नुकसान हो। दो दो साल तक वेट करने के बाद जब फ्रूट का टाइम आता है तो उस टाइम पे पूरा पूरा फार्म फेल हो जाता है।
तो आज की वीडियो में इतना ही था। जो किसान भाई हमसे जुड़े हैं वो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, और जो किसान भाई पहली बार हमारे चैनल को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। और हमारा व्हाट्सएप का एक हमने ग्रुप बनाया हुआ है, अगर किसी किसान भाई कोई समस्या आती है तो वहाँ से हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, या मैं अपना व्हाट्सएप नंबर भी आपको डिस्प्ले पे दे देता हूँ, आप वहाँ जाके भी हमसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर किसी किसान भाई किसी तरह की भी समस्या आ रही है तो वो हमें मैसेज कीजिए, हम उसका रिप्लाई ज़रूर करेंगे। और आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में।